पिछले लेक्चर्स में हमने एप्लीकेशन सर्वर या एप्लीकेशन सिक्योरिटी से रिलेटेड जाना। अब जानेंगे हम वेब सिक्योरिटी के बारे में कि वेब सिक्योरिटी क्या है, या आप वेब को हम साइबर भी कहते हैं। और cyber security, web security में देखेंगे कि इंटरनेट पे क्या-क्या सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। तो इसके जो टॉपिक है आज का, इसका वेब सिक्योरिटी के अंदर है web security threats. तो इंटरनेट पे कौन-कौन से थ्रेट्स या प्रॉब्लम हो सकती हैं जिनसे हमें ज़्यादा अपने आप को सिक्योर करना चाहिए, अपने सिस्टम को सिक्योर करना चाहिए, अपने सर्वर को सिक्योर करना चाहिए। तो उसमें पहले तो हम जानेंगे थ्रेट क्या होता है। तो थ्रेट कह सकते हैं कि एक तरह का एक मालिशियस एक्ट है। मालिशियस एक्ट का मतलब होता है जो हमें नुकसान पहुंचाए हमारे सिस्टम को, डेटा को, उसे मालिशियस एक्ट कहते हैं। और जिसका मेन मोटो क्या रहेगा या जो तलाश करेगा कि आपके डेटा को डिस्ट्रॉय करे, डैमेज करे और उसे मतलब नुकसान पहुंचाए, स्टील करे, स्टील मतलब चुराए या डिस्टर्ब करे या भंग करे, ये इसे डिस्टर्ब भी कहते हैं। Digital life in general, digital life का मतलब हो गया कि आप कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं अपने सिस्टम पर, अब सडनली आपके कंप्यूटर में वायरस आ गया तो आप काम नहीं कर पाएंगे वो, तो आपका एक तरह से मोबाइल हैंग हो गया तो आपका बहुत सारा काम रुक जाएगा, मतलब एक तरह से डिले हो जाएगा। तो वो कह रहे हैं, कहेंगे हम उसे कि आपकी डिजिटल लाइफ डिस्टर्ब हो रही है उससे। और जो थ्रेट्स होते हैं उनमें क्या हो सकता है, कंप्यूटर वायरस भी हो सकता है, डेटा थेफ्ट्स भी हो सकता है या डीओएस अटैक भी हो सकता है। और इनकी वजह से क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, साइबर थ्रेट्स की वजह से साइबर अटैक होंगे, साइबर अटैक की वजह से क्या-क्या नुकसान हो सकता है, कारण क्या बन सकता है। या तो इलेक्ट्रिकल का ब्लैकआउट हो गया कि जो इलेक्ट्रिकल ग्रिड होते हैं उनका सडनली गिर जाना, तो उससे क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिकल सिटी, इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगी तो आपके सारे काम ऑफ हो जाएंगे। हो सकता है उसमें वो वन और टू डेज भी हो सकता है। फेलियर ऑफ मिलिट्री इक्विपमेंट्स, कोई भी मिलिट्री का इक्विपमेंट्स है वो फेलर हो गया तो बहुत ज़्यादा बिग प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है। या breaches of national security secrets, security के जो कुछ सीक्रेट होते हैं नेशनल सिक्योरिटी के, उनका ब्रीचेज हो जाना या उनका लीक हो जाना। जैसे कि मान लीजिए कोई भी सिक्योरिटी है, इंडियन सिक्योरिटी है, इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी मतलब अपने कोई भी कंट्री की अपनी सिक्योरिटी के सीक्रेट होते हैं, और वो सीक्रेट यदि वायलेट हो जाए तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है देश में, पता नहीं क्या कह सकते हैं, हो सकता है। नेक्स्ट है cyber attacks, thefts, medical records. हाँ, इसकी वजह से मेडिकल रिकॉर्ड भी चुरा सकते हैं या हमारे फ़ोन, कंप्यूटर्स को भी डिस्टर्ब कर सकते हैं, या कंप्यूटर्स हमारा पैरालाइज भी हो सकता है। जैसे पैरालाइज का मतलब होता है कि उसे वीक करना या उसमें कुछ ऐसा गड़बड़ कर देना जिससे कंप्यूटर पूरा डिस्ट्रॉय हो जाए। इनका जो पर्पज़ या मोटो होता है, मेन मोटो रहेगा money gains, financial gains, money कमाना या डिस्टर्बेंस करना आपके सिस्टम को, या फिर एस्पियोनाज करना, निगरानी करना, मतलब फ्यूचर के कोई अटैक बनाने के लिए निगरानी करना, ये काम होता है।
ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं उनके नेचर के बेस पे। तो सबसे पहला होता है इसमें ह्यूमन नेचर्स। तो ह्यूमन नेचर में क्या आएगा कि कोई भी पर्सन का नेचर कहता है कैसा है, ये भी एक अटैक का फॉर्म बन जाता है। जैसे कोई एम्प्लॉय है किसी कंपनी में या कोई वेंडर है, अब वो एम्प्लॉई या तो कंपनी से निकाल दिया गया है या कंपनी में मान लीजिए कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो गई, उस वजह से वो कुछ सिक्रेट है कंपनी के या डेटा है उनको लीक कर सकता है किसी कहीं पे, तो उससे कंप्यूटर कंपनी के लिए कुछ बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या हो सकता है? इसके लिए सॉल्यूशन हो सकता है कि सर्विसेज एन इन होम या third party cyber security operation centres होते हैं। मतलब कोई भी थर्ड पार्टी की आप सर्विसेज ले सकते हैं, ये लोग सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं, जिससे क्या रहता है कि जो भी ऑपरेशन हो रही है आपके ऑर्गेनाइजेशन में वो सब ट्रांसपेरेंट रहेंगी। मतलब उसमें क्या रहेगा कि क्या आपके एम्प्लॉई एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं, आप उनको तुरंत निगरानी करते रहेंगे। मतलब उसमें कुछ भी यदि इन्फॉर्मेशन लीक होती है तो आपको उसके बारे में जानकारी पता चल जाएगी। नेक्स्ट है मालवेयर। मालवेयर क्या होते हैं? ये भी एक तरह के वायरस या बॉम्ब्स या ट्रोजन हॉर्स ही, मतलब ये भी सॉफ्टवेयर ही होते हैं। इनका काम भी वही मालिशियस टास्क होता है। तो वायरस तो हम जानते हैं जिस वायरस को रन करने के लिए एक होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। इसी तरह से जो बॉम्ब्स होते हैं, बॉम्ब्स वायरस की तरह ही काम करते हैं, बस इसमें क्या डिफरेंट होता है कि ये खुद को रेप्लिकेट कर लेते हैं। रेप्लिकेशन का मतलब होता है कि खुद की कॉपी बना लेते हैं, जैसे वन से टू, टू से फोर, फोर से एट, एट से सिक्सटीन, इस तरह से बढ़ते जाते हैं। ट्रोजन हॉर्स ये भी एक वायरस है, एक प्रोग्राम्स है। ये कैसे आता है? नेटवर्क से आप इसको डाउनलोड, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ये डाउनलोड हो जाता है किसी भी रीजन से, या तो एप्लीके ईमेल के, आपके ईमेल के लिंक में हो सकता है, वहाँ से डाउनलोड हो गया, आपके सिस्टम में आएगा। उसके बाद जैसे सिस्टम आपका नेटवर्क से कनेक्टेड होगा तो इससे क्या रहेगा कि ये आपके सिस्टम की कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगा या डेटा होगा, उसको क्या करेगा, जहाँ से ये आया, होस्ट जहाँ से आया है, उनको ये सेंड करेगा। इसमें इस तरह से इसको प्रोग्राम किया जाता है ताकि ये इन्फॉर्मेशन वो है अटैकर को सेंड कर सके। तो इसका बेस्ट तरीका है आप एंटीवायरस यूज करें। Phishing attack and social engineering, ये भी एक तरह का थ्रेट्स है। तो फिशिंग अटैक तो यही रहता है कि जिसमें क्या रहता है कि आपके आईपी एड्रेस को फिशिंग करना या फिर डीएनएस को फिशिंग करना। इसमें क्या रहेगा कि आपके ईमेल पे या मोबाइल फ़ोन पर कोई मैसेज आएगा जिसमें कुछ ऐसी लिंक रहेगी जिससे आप किसी दूसरी साइट पे डायरेक्ट हो जाएंगे। वो साइट आपको लगेगी कि जेन्युइन है, उस पर मतलब ऐसा लगेगा कि आपकी कोई जानी पहचानी साइट है और वो साइट जेन्युइन है, उससे आपको नुकसान नहीं होगा। लेकिन उस साइट से आप डायरेक्ट हो जाएंगे, वो अपना जो भी इम्पोर्टेंट डेटा है या कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो उस साइट पे एंटर कर देंगे और उससे फिर अटैकर आपके सिस्टम पे एक्सेस कर लेगा। तो ये रहता है इसमें। आईपी एड्रेस में क्या रहेगा कि आईपी एड्रेस दिया रहता है, आपको लगेगा जेन्युइन आईपी एड्रेस है, उसके थ्रू ये फिशिंग करते हैं, अटैक करते हैं, या फिर करते हैं डीएनएस स्पूफिंग के थ्रू। डीएनएस में आता है कि आपके पास कुछ ऐसी वेबसाइट या डोमेन दिया रहेगा, आपको लगेगा कि ये जो वेबसाइट है वो जेन्युइन है, तो उसे हम कहते हैं डीएनएस स्पूफिंग।
नेक्स्ट होता है इसमें बिसिंग। बिसिंग का मतलब होता है वॉइस के बेस पे कि आपकी वॉइस को, जैसे किसी के कहीं कहीं जो पासवर्ड होते हैं वो वॉइस होते हैं, तो वॉइस के बेस पे भी आपके सिस्टम पे एक्सेस कर लेते हैं। सोशल इंजीनियरिंग में आता है, ये हमारा ह्यूमन नेचर का ही पार्ट है कि इसमें क्या रहेगा कि आपके सोशल अकाउंट से, जैसे स्पेशली फेसबुक की बात करूंगा क्योंकि सबसे पॉपुलर फेसबुक है, तो उसमें आपकी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी रहती हैं और वो पब्लिकली अवेलेबल हैं, तो उनका यूज करके ये लोग उससे अटैकर्स कुछ और इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं और उसके बाद फिर आपके सिस्टम पे अटैक कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल की बात करें तो गूगल और फेसबुक ने कई मिलियंस ऐसे खोए हैं मनीज। और सॉल्यूशन का बेस्ट तरीका इसमें यह है कि आप फ़िल्टर अपने ईमेल, क्योंकि स्पेशली ज़्यादातर अटैक ईमेल से होते हैं, तो ईमेल फ़िल्टर रखिए या फिर ईमेल साइनिंग सर्टिफिकेट्स, जो क्या करेंगे कोई भी ऐसा ईमेल आता है तो उसको तुरंत मतलब फ़िल्टर या स्कैनिंग करते हैं। नेक्स्ट इसमें थ्रेट्स होता है फॉर्म जैकिंग। फॉर्म जैकिंग जो हाईजैकिंग का ही मतलब पार्ट है, इसमें क्या रहेगा कि हैकर्स एक फॉर्म यूज करता है वेबसाइट पे। जैसे ही आप वेबसाइट विजिट करते हैं तो उसमें एक एक तरह का सर्वे दिया जाता है, वो एक्चुअली सर्वे नहीं होता, वो मतलब गूगल फॉर्म मैंने लिखा है एग्जांपल, गूगल फॉर्म मतलब एक फॉर्म होता है जिस पे क्या रहेगा कि आपका नेम, जो भी इन्फॉर्मेशन होने चाहिए वो एक सर्वे के फॉर्म पे आपसे ले लेंगे। मतलब आपको ऐसा लगेगा कि हम कोई प्रश्नों के जवाब दे रहे हैं, मतलब सर्वे कर रहे हैं, वो, वो एक्चुअली सर्वे नहीं होता है, वो आपके सिस्टम का सर्वे होता है, आपसे इन्फॉर्मेशन लेने के लिए सर्वे किया जाता है। तो जैसे आप वो उसमें क्वेश्चन पूछते जाते हैं, उनके आंसर देते जाते हैं, आपका जो भी इंपॉर्टेंट डेटा है वो आप इंटर कर चुके होते हैं वहाँ पे, उसके बाद फिर वो आपके सिस्टम को एक्सेस कर लेते हैं, हैक कर लेते हैं, जो भी उन्हें चाहिए होता है वो। तो इसको अवॉइड करने के लिए क्या तरीका है कि आप रन वल्नरेबिलिटी स्कैनिंग करें। मतलब आप जो वल्नरेबिलिटी क्या होती है, इस वीकनेस होती है सिस्टम की, तो एक सॉफ्टवेयर होता है, जब उसको आप चलाएंगे तो उससे आपकी जो वीकनेस है सिस्टम में वो पता लग जाएंगी। तो इस तरह के अटैक से आप बच, ज़्यादा बच पाएंगे। एक होता है पेनिट्रेटिंग टेस्टिंग। पेनिट्रेशन टेस्टिंग एक तरह की एथिकल हैकिंग, एक मतलब अटैक है, ये ये कोई टूल नहीं है, ये अटैक है, जिसमें क्या रहेगा कि आप अपने ही कंप्यूटर पे अटैक करते हैं और उसकी जो वीकनेस है वो पता करते हैं कि ये अटैक हो सकता है कि नहीं हो सकता। अगर हो सकता है तो उसके बाद फिर उसकी टूल के द्वारा वीकनेस पता करेंगे कि कहाँ से हो सकता है, फिर उस वीकनेस को आप सही करेंगे। तो पेनिट्रेशन टेस्टिंग मोस्टली परफॉर्म की जाती है, कोई भी जो बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं या कोई भी बड़ी कंपनीज होती हैं, ये पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हैं अपने साइट को जो वीकनेस है उसे फाइंड करने के लिए। इवन दो फेसबुक और ट्विटर्स ये लोग प्राइज़ भी देते हैं ऐसे जो एथिकल हैकर्स कुछ उनकी लूप होल्स या कुछ वीकनेस बताते हैं साइट की, क्योंकि वो ऐसे पेनिट्रेशन टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं उसके बेस पे पता करते हैं, तो उनको वो कुछ लोग प्राइज़ भी देते हैं।
नेक्स्ट सबसे बड़ा जो थ्रेट है हमारे सिक्योरिटी के लिए वो है इनएडुकेट पैच मैनेजमेंट। तो पैच हम जानते हैं कि पैच में क्या होता है कि एक तरह से अपनी ओएस को या सॉफ्टवेयर की मरम्मत करना, मरम्मत का मतलब उसकी वीकनेस हटा के उसे कुछ नए फीचर ऐड कर देना। तो पैच मैनेजमेंट में बेसिकली अपडेटिंग आता है, सॉफ्टवेयर अपडेटिंग। तो ये इसमें क्या रहता है पैच मैनेजमेंट में कि आप अपने सॉफ्टवेयर को बार बार अपडेट नहीं करते हैं, उसकी पैचिंग नहीं करते हैं, तो वो भी एक तरह की वीकनेस हो जाती है। आपके सबसे बड़ा लूप होल हो सकता है, इससे भी एक तरह का ये इससे बड़ा कोई थ्रेट नहीं हो सकता। इसका मैंने एग्जांपल लिया है कि जैसे मान लीजिए आप स्विमिंग कर रहे हैं, ठीक है, रिवर्स में स्विमिंग में आप ट्यूब की हेल्प ले रहे हैं, कोई एक ट्यूब है रबर का और इसमें एयर भरा हुआ है और वो एयर में हल्का सा होल है। अब होल जैसे पास मतलब होल से हवा पास हो रही है तो एयर निकल रही तो क्या होगा, एक समय ऐसा आएगा कि वो जो एयर है पूरी आउट निकल जाएगी और चांस रहेंगे कि आप उसमें सिंक हो जाएंगे। तो ऐसे ही इसमें होता है कि तो पेचिंग हमेशा करती रहना चाहिए इसके अटैक से, मतलब इस तरह के थ्रेट को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट होता है इसमें आउटडेटेड हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर्स। तो आप सॉफ्टवेयर हार्डवेयर्स को हमेशा अपडेट करते रहें तो ये थ्रेट्स सॉल्व हो जाएगा वहीं पे। Internet of things insecurities, IoT क्या होती है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स में क्या होता है कि आपकी कोई भी फिजिकल या डिजिटल डिवाइस है उसको इंटरनेट से कनेक्ट कर देना। जैसे आपका सीसीटीवी लगा हुआ है, सीसीटीवी को आप इंटरनेट से कनेक्ट कर दिए। आप कहीं मान लीजिए आपकी कंपनी बॉम्बे में है और बॉम्बे में आप यहाँ से देख सकते हैं कंपनी में क्या काम हो रहा है, सीसीटीवी को पूरा ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो इसे हम कहते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। और इंटरनेट ऑफ थिंग्स या आईओटी है, ये सबसे बड़ा मतलब वीकनेस है आज के वर्ल्ड में कि इसके थ्रू अटैक ज़्यादा होते हैं। मतलब जितना ज़्यादा इसका बेनिफिट है उससे ज़्यादा इसका लॉस भी है। तो आईओटी का जैसे किसी स्टूडेंट से एक क्वेश्चन भी पूछा था किसी स्टूडेंट ने कि सर हमारे यहाँ पे तो सीसीटीवी नहीं है और मतलब इंटरनेट से कनेक्टेड भी नहीं है, यदि मान लीजिए इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं होता, सीसीटीवी भी होता, तो क्या हमारे की जो इलेक्ट्रिसिटी है क्या उसको हैक किया जा सकता है? तो इसका आंसर नो था मेरा, क्योंकि जब हमारा इंटरनेट से सीसीटीवी ना तो सीसीटीवी नहीं है या सीसीटीवी होता भी और इंटरनेट से नहीं कनेक्टेड है तो वहाँ पे हैकिंग इम्पॉसिबल है। हैकिंग वहीं पॉसिबल है जहाँ आपका जो डिवाइसेस हैं वो इंटरनेट से कनेक्टेड है, इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है तो नहीं पॉसिबल है। तो इसमें सबसे बेहतर तरीका है कि आपके जो जो भी पासवर्ड है उन्हें आप सिक्योर रखिए, या नेटवर्क की जो सर्विसेज हैं उन्हें भी आप स्ट्रॉन्ग करिए, सिक्योर करिए, और आपके जो सॉफ्टवेयर हैं उन्हें अपडेट करते रहिए। प्राइवेसी प्रोटेक्शन की बात या डेटा है उसे भी सिक्योर करें, और जो भी स्टोरेज डिवाइसेस हैं या डेटा है उन्हें भी सिक्योर करें, मतलब जो भी है उसको ज़्यादा सिक्योरिटी बढ़ाते जाएँ।
इसका जो बेस्ट एग्जांपल है कि कोई ब्रिटिश बैंक था जिसका सीसीटीवी सीसी कैमरा की वजह से ही बहुत सारा लॉस हो गया था। मतलब उसमें हैकिंग सिर्फ सीसीटीवी कैमरा की वजह से हुई थी। मतलब जो हैकर्स थे उन्होंने क्या किया कि जो सीसीटीवी कैमरा था उसको पहले उनके सिस्टम पे डीओएस अटैक किया। डीओएस अटैक करने के बाद जब सिस्टम को एक्सेस कर लिया तो उसके बाद जो सीसीटीवी था उसको उन्होंने अपने पास एक्सेस कर लिया, अपने कैमरा से कनेक्ट कर दिया। उसके बाद वो सीसीटीवी से देखते गए कहाँ क्या है, उसके बाद फिर सारा डेटा उन्होंने एक्सेस कर लिया। काफ़ी उसमें टाइम लगा था, लेकिन ये ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट है man in middle attack. Man in middle attack का मतलब ये होता है कि कोई एक थर्ड पर्सन है जो दो लोगों के कम्युनिकेशन के बीच में जो मैसेज ट्रांसफ़र हो रहा है उसको एक्सेस करके उसमें मॉडिफाई करके सेंड कर दे, तो उसे हम मैन इन मिडिल अटैक कहते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल होता है टीसीपी हाईजैक। टीसीपी हाईजैक में क्या होता है कि कोई भी दो पैकेट ट्रांसफ़र हो रहा होता है दो सेंडर रिसीवर के बीच में, तो थर्ड पर्सन सेंडर रिसीवर के बीच में क्या करता है कि सेंडर से कम्युनिकेट होके मैसेज ले लेता है, उसके बाद फिर रिसीवर को जो मैसेज लिया है उसको मॉडिफाई करके सेंड कर देता है, तो इसे बोलते हैं man in middle attack. Next drawback होता है इसमें पुअर डिजिटल सर्टिफिकेट्स, मतलब जो डिजिटल सर्टिफिकेट है वो सही नहीं है। भी आपकी जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी है आपने सही सर्टिफाइंग अथॉरिटी से सर्टिफिकेट नहीं बनवाया। नेक्स्ट होता है थ्रेट्स रैंसमवेयर। जो रैंसमवेयर थ्रेट होता है ये ऐसा थ्रेट है जिसमें क्या रहता है कि जो अटैकर्स हैं या हैकर्स हैं वो आपके सिस्टम को एक्सेस किए, उसके बाद उन्होंने मतलब क्या डिमांड करते हैं, रैंसम डिमांड करते हैं। रैंसम मीन्स फिरौती होता है कि आप जितनी मान लीजिए थ्री हंड्रेड बिटकॉइन उन्होंने रैंसम डिमांड की, उसके बाद जैसे आपने थ्री हंड्रेड पे, पे किया, आप सिस्टम को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे, लॉगिन करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद फिर से रैंसम बढ़ जाएगी। तो ये रैंसमवेयर अटैक है, ये अटलांटा सिटी में करीब 2018 में आया था। तो इसमें जो हॉस्पिटल थी वहाँ की लार्जेस्ट हॉस्पिटल सिटी में था, तो कंप्लीट सिटी को इन्होंने हैक कर लिया था। तो रैंसमवेयर एक तरह से क्या है, एक फिरौती होती है इसमें कि आपके सिस्टम से बार बार ये फिरौती मांगते हैं और जैसे ही आप पे करते हैं तो उसके बाद फिर से वो रैंसम की डिमांड करते हैं, डिमांड बढ़ती जाती है। तो ये भी एक तरह का वायरस है। तो इस तरह से हमने जाना कि वेब सिक्योरिटी थ्रेट क्या होते हैं, कि मेलिशियस एक्ट होता है जो हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचाते हैं, सिस्टम डेटा या डेटा को चुराने की कोशिश करते हैं। उसके बाद फिर इनका जो पर्पज़ हमने देखा है कि या तो इनका मनी गेन्स है या एस्पियोनाज मतलब निगरानी करना है, या फिर आपके जो सिस्टम है उसमें कुछ डिस्ट्रॉय करना है। थ्रेट कितने प्रकार के होते हैं, पहला देखा हमने ह्यूमन नेचर्स, दूसरा देखा मालवेयर, थर्ड देखा phishing attack and social engineering, फिर इसके बाद चौथा देखा हमने फॉर्म जैकिंग, फिर इसके बाद फिफ्थ देखा इन एडुकेट पैच मैनेजमेंट, सही से पैचिंग नहीं करना। इसके बाद देखा फिर आउटडेटेड हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर्स, तो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर को आप अपडेटेड रखिए। नेक्स्ट है इंटरनेट ऑफ थिंग्स इनसिक्योरिटीज़, तो आईओटी की सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा बड़ी थ्रेट है इस समय। नेक्स्ट देखा फिर middle in man middle man attacks देखा कि कि कोई भी दो पार्टी के थर्ड पार्टी मतलब सेंडर रिसीवर के बीच में कोई थर्ड पर्सन है वो आपके मैसेज को चुरा के मॉडिफाई करके रिसीवर को सेंड कर दे। नेक्स्ट देखा फिर हमने पुअर डिजिटल सर्टिफिकेट्स, आपकी जो डिजिटल सर्टिफिकेट है वो सही नहीं है। फिर लास्ट देखा हमने रैंसमवेयर अटैक्स। तो इतने सारे वेब सिक्योरिटी के थ्रेट्स हैं।